यदि आप बिहार के नियोजित संविदा कर्मी हैं या भविष्य में नियोजन की सेवा के इच्छुक हैं तो बिहार गजट के असाधारण अंक में 25 जनवरी 2021 को बिहार सरकार द्वारा प्रकाशित संकल्प का महत्व समझ सकते हैं। मैं इस संकल्प की प्रति साझा करके इसके महत्वपूर्ण प्रावधानों पर आपकी प्रतिक्रिया आमंत्रित करना चाहता हूँ। बिहार में नियोजन के संबंध में सबसे पहले कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग द्वारा ज्ञापांक चौबीस जीरो एक दिनांक 18 जुलाई 2007 को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए। बाद में भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी श्री अशोक कुमार चौधरी जी की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया गया और कमेटी की अनुशंसा के आलोक में ज्ञापांक बारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस दिनांक 17 सितंबर 2018 के द्वारा कुछ सुविधाओं का प्रावधान किया गया, जैसे सेवानिवृत्ति की सामान्य उम्र जो 60 वर्ष है, 60 वर्ष तक नियोजन की सेवा की जा सकेगी। अवकाश का प्रावधान किया गया, वार्षिक मानदेय बढ़ोतरी की बात की गई, अनुग्रह अनुदान की व्यवस्था की गई, सेवा अभिलेख संधारण, यात्रा व्यय और अपील का प्रावधान किया गया। कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईपीएफ एक्ट उन्नीस सौ बावन और कर्मचारी राज्य बीमा यानी employment employee state state insurance act 1948 से नियोजित कर्मियों को आच्छादित किया गया। कार्य का वार्षिक मूल्यांकन का प्रावधान हुआ। नियमित नियुक्ति में वेटेज की बात की गई। पुनः विभागीय संकल्प ज्ञापांक 1003 दिनांक 22 जनवरी 2021 को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किया गया, जिसके बाद बिहार में बहुत सारी प्रतिक्रियाएं आने लगी। इस दिशा निर्देश को 25 जनवरी 21 के बिहार के गजट में भी प्रकाशित किया गया और बाद में सरकार ने अलग से प्रेस विज्ञप्ति जारी करके एश्योर किया कि पूर्व से नियोजित संविदा कर्मियों के साथ साथ भविष्य में नियोजित होने वाले ऐसे कर्मियों को भी कई अतिरिक्त और बेहतर सुविधाएं दी जाएंगी। तो आइए जानते हैं कि ये कौन सी सुविधाएं हैं जो अब सरकार देने जा रही है। सबसे पहले यदि नियोजन के मार्गदर्शक सिद्धांत की बात करें तो नियोजन के लिए दो तरह के पद हैं। पहला तो वह पद है जो पूर्णतः नियोजन के लिए पद होगा, अस्थायी प्रकृति का पद होगा, इसका कार्यकाल सीमित होगा। ये वैसे पद हैं जो केंद्रीय या केंद्र प्रायोजित या अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्त संपोषित परियोजनाओं के सफल संचालन के लिए सृजित किए जाएंगे। इसमें बहाली जो होगी उसके लिए विज्ञापन निकाला जाएगा और विज्ञापन में विस्तृत दिशा निर्देश होगा। उस दिशा निर्देश में बताया जाएगा कि उस पद के लिए अर्हताएं क्या होंगी, बहाली करने के लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन सी होगी, उम्र की सीमा क्या होगी, आरक्षण क्या होगा और विज्ञापन की शर्तों के अनुसार चयन के बाद एक इकरारनामा किया जाएगा जिसमें बहुत सारी शर्तें होंगी और उसके बाद नियोजन होगा। ऐसे नियोजित कर्मी न तो सरकारी सेवक होंगे, न ही उन्हें सरकारी सेवक को मिलने वाली सुविधाएँ मिलेंगी और न ही वो भविष्य में नियमितीकरण का दावा कर सकेंगे। योजना की समाप्ति के संग नियोजन भी समाप्त हो जाएगा। इसके पहले भी अस्वस्थता की स्थिति में या अनुशासनहीनता की स्थिति में या सेवा संतोषजनक नहीं होने पर सेवा से उन्हें मुक्त किया जा सकेगा। दूसरे जो पद हैं वो नियमित नियुक्ति के पद हैं। नियमित नियुक्ति के पदों पे नियोजन नहीं होगा। अत्यंत विशेष परिस्थिति में ही मंत्रिपरिषद के अनुमोदन से नियमित नियुक्ति के पदों पे नियोजन किया जा सकेगा। इसके लिए भी बाजाबते विज्ञापन निकाला जाएगा और उस विज्ञापन में अर्हता क्या होगी उसका निर्धारण किया जाएगा। अर्हता वही होगी जो नियमित नियुक्ति के पदों के लिए होती है। बहाली करने वाला सक्षम प्राधिकार क्या होगा, तो जो प्राधिकार नियमित के लिए होगा वही उनके लिए होगा। बिहार में हम जानते हैं कि गजटेड पोस्ट के लिए बिहार लोक सेवा आयोग और नॉन गजटेड पोस्ट के लिए बिहार कर्मचारी चयन आयोग तथा बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से नियुक्तियाँ की जाती हैं। तो नियमित नियुक्ति के पद यदि विशेष परिस्थिति में नियोजन के पद होंगे तो यही अथॉरिटी जो है बिहार कर्मचारी चयन आयोग या बिहार लोक सेवा आयोग या बिहार तकनीकी सेवा आयोग या सरकार द्वारा इस तरह के किसी आयोग का गठन किया जाता है तो वही आयोग बहाली करेंगे। उम्र सीमा और आरक्षण रोस्टर जो है बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जारी जो होगा वही लागू होगा। अभी हम जानते हैं कि सामान्य नियुक्ति में सामान्य वर्ग के लिए उम्र उम्र की ऊपरी सीमा सैंतीस साल है। ये पद जो होंगे पूरी तरह अस्थायी होंगे और नियमित नियुक्ति होने तक ही इस पद पे नियोजन किया जा सकेगा। इस पद पे बहाल नियोजित कर्मी न तो सरकारी सेवक होगा, न ही उसे सरकारी सेवक की भांति सुविधाएँ मिलेंगी और न ही वो भविष्य में नियमितीकरण का दावा कर सकेगा। अस्वस्थता, अनुशासनहीनता या सेवा के संतोषजनक नहीं होने पे निर्धारित कार्यकाल से पहले उसकी सेवा समाप्त की जा सकेगी।
नियोजन के पहले उसे एकरारनामा पे दस्तखत करना होगा, जिसमें बहुत सारी शर्तें होंगी, जिसकी चर्चा बाद में करें, करूँगा मैं। लेकिन इतना होते हुए भी यदि कोई कर्मी नियोजित है किसी एक विभाग में और उस विभाग में उसके सेवा की आवश्यकता अब शेष नहीं रह गई है तो उसी पदनाम और योग्यता वाले पद पर नए विभाग में वह नए सिरे से एकरारनामा करके अपनी सेवा दे सकेगा। और यदि किसी विभाग में नियोजित कर्मी है और नियमित नियुक्ति के लिए चयन प्रक्रिया अपनाई जा रही है, वह भी चयन प्रक्रिया में शामिल होता है, लेकिन उत्तीर्ण नहीं हो पाता है और चयन प्रक्रिया की समाप्ति के बाद यदि उस विभाग में कोई रिक्ति रह जाती है तो पहले से कार्यरत नियोजित संविदा कर्मी को उस पद पे कार्य करने की अनुमति मिलेगी। नियमित चयन प्रक्रिया शुरू होने मात्र से नियोजन खत्म नहीं हो जाएगा, बल्कि नियमित चयन प्रक्रिया के माध्यम से नियुक्ति होने के बाद ही नियोजन का पद खत्म होगा। पंचायती राज में न्याय मित्र एवं ग्राम कचहरी सचिव के लिए वर्तमान में जो नियम प्रभावी है, वही नियम आगे भी प्रभावी रहेगा। अब आइए बात करते हैं कि नियोजित संविदा कर्मियों को कौन-कौन सी सुविधाएँ सरकार देने जा रही है। तो नियोजित कर्मी सबसे पहले अपने पारिश्रमिक के बारे में सोचता है कि उसको क्या मानदेय मिलेगा। मानदेय के बारे में स्पष्ट कहा गया है कि मानदेय या पारिश्रमिक का निर्धारण विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली एक कमेटी करेगी। उस कमेटी में जो सचिव होंगे, सदस्य सचिव, वो संबंधित विभाग के सचिव या प्रधान सचिव होंगे। इसके अतिरिक्त सामान्य प्रशासन विभाग के सचिव और वित्त विभाग के सचिव या प्रधान सचिव भी इस कमेटी में होंगे। मानदेय के निर्धारण में ध्यान रखा जाएगा कि बाजार दर क्या है और सरकारी सेवक को यदि उसी पदनाम की सरकारी सेवा में पद है तो उसका प्रवेशमान वेतन कितना है, प्लस उसको डीए कितना मिलता है, अन्य भत्ते जैसे मेडिकल और हाउस रेंट भी जोड़ा जाएगा और ये सब जोड़ के तब उसके मानदेय का निर्धारण होगा। अगर वास्तव में ऐसा होता है तो नियोजित कर्मी को भी नियमित कर्मी के समान ही वेतन का लाभ मिल सकता है। किसी परियोजना के अंतर्गत नियोजित संविदा कर्मी को परियोजना की शर्तों के अधीन ही मानदेय या पारिश्रमिक का निर्धारण किया जाएगा। यदि हम मिलने वाले अवकाशों की बात करें तो कई तरह के अवकाशों का प्रावधान किया गया है। इसमें आकस्मिक अवकाश सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। इनके बारे में यदि बात करें तो बारह दिन या सोलह दिन का आकस्मिक अवकाश मिल सकता है। बारह दिन का आकस्मिक अवकाश वैसे नियोजित संविदा कर्मी को मिलेगा जो सप्ताह में पाँच दिन कार्य करेंगे और सोलह दिन का वर्ष में आकस्मिक अवकाश वैसे नियोजित कर्मी को मिलेगा जो सप्ताह में छः दिन कार्य करेंगे। अर्जित अवकाश की बात करें तो एक वर्ष में अधिकतम सोलह दिनों का अर्जित अवकाश मिल सकता है और पूरी सेवा अवधि में कुल साठ दिनों का अर्जित अवकाश मिल सकता है। मातृत्व अवकाश की बात करें तो प्रथम दो संतानों के लिए 26 सप्ताह का मातृत्व अवकाश है, जिसमें आठ सप्ताह का मातृत्व अवकाश प्रसव के पूर्व और 18 सप्ताह का मातृत्व अवकाश प्रसव के बाद मिलेगा। दो के बाद भी यदि संतानें होती हैं तो वैसी स्थिति में बारह सप्ताह का ही मातृत्व अवकाश देय होगा और ये छः सप्ताह का मातृत्व अवकाश प्रसव के पहले और छः सप्ताह का मातृत्व अवकाश प्रसव के बाद दिया जाएगा। लेकिन मातृत्व अवकाश के लिए एक शर्त है कि साल में उसे न्यूनतम अस्सी दिनों की सेवा करने के बाद ही मातृत्व अवकाश का लाभ दिया जाएगा। पुरुष नियोजित कर्मियों के लिए भी पितृत्व अवकाश की बात की गई है जो पंद्रह दिनों की होगी। इसके अतिरिक्त साल में तीस दिनों का अवैतनिक अवकाश भी दिया जा सकेगा, लेकिन ध्यान वाल, रखने वाली बात है कि अवकाश अधिकार नहीं होगा। सक्षम प्राधिकार से अनुमोदन के बाद ही अवकाश का उपभोग किया जा सकेगा। वैसे भी सेवा में मेडिकल लीव के अतिरिक्त अन्य कोई भी लीव जो होता है वो अधिकार नहीं होता है और आवश्यकता अनुसार उस लीव को समाप्त किया जा सकता है और कार्य पे बुलाया जा सकता है। अवकाश की स्वीकृति कौन करेगा? तो अवकाश की स्वीकृति नियोजित संविदा कर्मी के लिए भी वही अथॉरिटी करेगी जो नियमित कर्मी के अवकाश को स्वीकार करेगी। यदि किसी योजना या परियोजना के अंतर्गत नियोजन हुआ है तो योजना की शर्तों के अनुसार अवकाश का स्वीकार किया जाना तय है। एक बहुत महत्वपूर्ण प्रावधान ये है कि बिना सूचना के पंद्रह दिन अनुपस्थित रहने पर सेवा समाप्त कर दी जाएगी। इसके अतिरिक्त जो प्रावधान किए गए हैं उसमें अनुग्रह अनुदान की बात की गई है, यानी नियोजन अवधि में मृत्यु होने पर मृतक के आश्रित को एक मुश्त चार लाख रुपए दिए जाएंगे। सेवा अभिलेख के संधारण की व्यवस्था की गई है। सेवा अभिलेख का संधारण प्रशासी विभाग द्वारा किया जाएगा और इसमें अवकाश का भी लेखा होगा।
यात्रा व्यय की प्रतिपूर्ति की बात की गई है। यात्रा व्यय नियोजित कर्मी को भी उतना ही मिलेगा जितना नियमित कर्मी को, यदि पद समान हो। यदि नियोजन के पद के समकक्ष नियमित पद नहीं है तो वित्त विभाग अलग से यात्रा व्यय का निर्धारण कर सकेगा। अपील का भी प्रावधान किया गया है। यदि कोई नियोजित कर्मी जिसकी सेवा समाप्त कर दी जाती है तो नियुक्ति प्राधिकार से ठीक ऊपर के प्राधिकार में अपील कर सकेगा। नियोजित कर्मियों को ईपीएफ एक्ट उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत कर्मचारी भविष्य निधि की सुविधा दी जाएगी और कर्मचारी राज्य बीमा की भी सुविधा उसे दी जाएगी। उसके कार्यों का वार्षिक मूल्यांकन अनिवार्य रूप से किया जाएगा। मूल्यांकन के लिए मापदंड क्या होगा? तो मापदंड का निर्धारण संबंधित विभाग या परियोजना के द्वारा किया जाएगा। नियोजित कर्मी की नियुक्ति में वेटेज मिलेगा। एक वर्ष में अधिकतम पाँच अंक वेटेज मिलेगा। वेटेज निकालने के लिए वर्ष में कार्य दिवस में पाँच से गुना करेंगे और तीन सौ पैंसठ से भाग देंगे, जितना आएगा वो वर्ष का वेटेज होगा। अधिकतम 25 अंकों का वेटेज मिल सकता है। जितने अवधि तक कार्य करेंगे उतनी ही अवधि की छूट अधिकतम उम्र सीमा में दी जाएगी। यह एक बहुत अच्छा प्रावधान है। कोई व्यक्ति यदि 30 साल की उम्र में नियोजन स्वीकार करता है और 40 साल का हो गया, उसकी उम्र लैप्स कर गई, अब वो नियमित नियुक्ति के लिए अप्लाई करेगा तो उसकी उम्र 30 साल ही मानी जाएगी, यानी 10 साल की उसे उम्र सीमा में छूट मिलेगी। ये बहुत अच्छी बात लग रही है मुझे। उम्र सीमा में छूट नियोजन और नियमित नियुक्ति का पद समान होने पर ही मिलेगा। अनुभव का वेटेज देते समय वित्तीय विनियामक संस्थाओं अथवा यूजीसी के मार्गदर्शन का ध्यान रखा जाएगा। पुलिस की नियुक्ति जैसे मामलों में उम्र सीमा में छूट नहीं दी जाएगी। उक्त लाभ विधिवत नियोजित कर्मियों को ही मिलेगा, सभी कर्मियों को नहीं मिलेगा। संविदा नियोजन की अवधि समाप्त होने के पूर्व यदि कोई कर्मी है उसकी संविदा समाप्त की जानी है तो नियोक्ता उसे एक माह की पूर्व सूचना देगा या एक महीने की अग्रिम राशि दे करके उसका नियोजन समाप्त कर सकेगा। नियोजित कर्मी को भी नियमित सरकारी सेवकों की भांति हर साल संपत्ति का ब्यौरा देना होगा अपने नियोक्ता को। किसी शंका की स्थिति में सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प ज्ञापांक 12534 दिनांक 17 सितंबर 2018 के अंतर्गत समाधान किया जा सकेगा। पूर्व के सभी संकल्प इस हद तक संशोधित समझे जाएंगे। पूर्व के नियोजित संविदा कर्मी इस संकल्प के प्रावधानों के अधीन नियोजित एवं कार्यरत समझे जाएंगे। सभी प्रशासनिक विभाग, प्राधिकार, निगम, सोसाइटी द्वारा संविदा नियोजन का संशोधित आदेश निर्गत किया जाएगा तथा नया एकरारनामा संपन्न किया जाएगा। पूरे नियोजन niyamavali को समझने के लिए इसका जो एकरारनामा का प्रपत्र है वही काफ़ी है। आइए जान लेते हैं कि एकरारनामे में क्या-क्या शर्तें घोषित की गई हैं। तो पहले तो इसमें लिखा होगा कि किस ज्ञापांक और दिनांक के अधीन नियोजन हो रहा है। ये जो एकरारनामा होगा वह बिहार सरकार और नियोजित कर्मी के बीच होगा। इसमें उसके पदनाम का भी उल्लेख होगा और इसमें सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प ज्ञापांक दिन 1003 दिनांक 22 जनवरी 21 में निहित प्रक्रिया के अनुसार होगा, इसकी भी घोषणा होगी। ये वही संकल्प है जिसके, जिसकी चर्चा मैं आज कर रहा हूँ। एक मुश्त मिलने वाली पारिश्रमिक का भी उल्लेख होगा और ये भी लिखा रहेगा कि अतिरिक्त अन्य कोई राशि या भत्ता दे नहीं होगा। सरकारी सेवकों को दे सुविधाएं नहीं मिलेंगी। भविष्य में नियमित, अस्थायी या अस्थायी नियुक्ति का दावा नहीं किया जा सकेगा। नियोजित स्थान, नियोजित होने वाला व्यक्ति अपने कार्यस्थल के बारे में दो विकल्प सुझा सकेगा, लेकिन अंतिम निर्णय नियोक्ता का ही होगा। नियोक्ता जहां उसे चाहेगा वहां उसको सेवा देनी होगी। उसे स्वास्थ्य प्रमाण पत्र भी देना होगा और संतोषजनक कार्य करना होगा। एकरारनामा की शर्तों के उल्लंघन की स्थिति में सेवा स्वतः समाप्त हो जाएगी। तो ये है साहब का नया फरमान और नियोजित संविदा कर्मियों को इसके अधीन अपने आप को करना होगा। बहुत ज़्यादा जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, लोगों में जो घबराहट है, तो मैं बताना चाहता हूं कि कोई भी niyamavali यदि बनती है तो उसे विद्यमान नियमावलियों से संगत होना ही पड़ेगा और जो संविदा niyamavali बिहार सरकार के द्वारा अधिसूचित की गई है उसके संग इंडियन कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 भी है, जिसमें बताया गया है कि an agreement enforceable by law which offers personal rights and imposes personal obligations. तो इसमें व्यक्ति को जो अधिकार दिए गए हैं और जो दायित्व उस पे, अ, दिए गए हैं उनसे बहुत लाभ मिल सकता है। और कोई भी नियम जो है वह न्यायिक पुनरावलोकन के अधीन होता है, उसमें बाद में न्याय निर्णय के लिए न्यायालयों के माध्यम से हस्तक्षेप संभव होता है। हाँ, यहाँ परेशानी ये है कि भारत में कितने लॉ हैं, कितने लेबर एक्ट हैं, इसके बारे में तो सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी भी नहीं बता पाएंगे। मैं समझता हूं कि अगर अमित जी कौन बनेगा करोड़पति में ये प्रश्न पूछें कि कितने प्रावधान है लेबर एक्ट में और उसमें कितनी कंट्रोवर्सीज है, तो शायद कुछ बेहतर जानकारी हम लोगों को मिल सकेगी। बहरहाल अभी तो इतना ही है कि जो नियोजन niyamavali अधिसूचित की जा चुकी है, आने वाले दशकों में इसी नियोजन niyamavali पे काम होगा। इसलिए सभी युवाओं को जो सरकारी सेवा के इच्छुक हैं उन्हें इस नियोजन niyamavali को अवश्य पढ़ना चाहिए। जो वर्तमान में नियोजित संविदा कर्मी हैं या भविष्य में नियोजन की सेवा देने के इच्छुक हैं, उनको भी इस niyamavali के प्रावधानों को बड़ी बारीकी से समझने की आवश्यकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।